अलो जब बिछ एलो जरस मशीन जकंशन पेक किए है हमारी 5-áveisफ प्रेस है बेंडिंग प्रेस जिसके साथ हमने कम्भी नेशन में पंचिंग भी लगाया है यह दोनों फेसिस है बेंडिंग कम पंचिंग स्पावर पेक से लिए इसका कंट्रोल पानेल ली यूनिट है करते हैं machine को अ हमारा motor on, motor up, down बेंडिंग का moment है, ये auto cycle मेν भी चलेगा और Manual cycle पे भी चलेगा, emergency switch कोई भी emergency के लिए है ये stop करने के लिए, limit switches दिहे है मशीन के operation को मशीन के स्ट्रोक को एड़ेस्ट करने के लिए अभी ये पॉटो साइकल के है और पॉटो साइकल के हम देखेंगे मशीन अपना अप्रेशन करेगा बैडिंग करेगा और ऑटोमेडिक उखर लिमिट सिट से कट हो जाएगा विवेक शीट लेगा ये और मैनुवल साइकील में आप मशीन को जहां पे आप इंचिंग के काम करेंगे आप डाउन इंचिंग के स्ट्रोक में पचलाएगे ये हमारा दो एमने का शीट है इसको हम बैंडिंग करेंगे आगे लिजी में हम इसे एक बर ओटो साइकल पर ही इसको बैंडिंग करता हूं और मशीन के ऑप्रेशन के बाद पंचिंग भी हम साफ ही ओप्रेट करेंगे विवेक मशीन के पंचिंग करेंगे दिखाई गुर्जिंट जाएगे दोन ओप्रेशन के लिए दोन ओप्रेशन एक साफ ही काम करेंगे आपकी इस मशीन में आप बैंडिंग के सातह साथ कमचिंग साथ करसक्क्राइब अरकर वी दिखा एक फीश्ट दिखाएंगे आपको वी ग्रूज जो हैं हमने चार वी ग्रूज यूज कीए हैं जिसमें आपका त Hybriding 3 mm 4 mm and 5 mm अब तो आपके हमने पांच वीग्रूस दिये हैं बिहाइंड डट हम इस मशीन में हम गेज यूज करते हैं और इस गेज का वर्किंग परफर्स आपको पता ही है और बट यह सेमी ओटोमेटिक है तो इसमें जो हमने गेज यूज किया है वो हमने मैनुल टाइप का कि है इसको आपको वन टाइम एड़स्मेंट है और इसको यहां बोल्ट के थ्रू टाइट करके आप इसमें मशीन का कहीं पर भी मेजरमेंट सेट कर सकते हैं और अपने वर्क प्रडॉक्शन को बढ़ा सकते हैं आच एश्पी की मोटर है सर जिसमें 03 का वॉल है 03 के वोल के से 20 स्ट्रोक है इसमें 18 से 20 स्ट्रोक पर मिनिट इसमें ले सकते हैं और यह ओवर ते कापैसिटी जा रहे हैं हम लेकिन 6 mm का यह शीट जिसको हम बैडिंग करेंगे हुँ आप मशीन में हमने 70 mm के सिलेंडर दी है दूर सिलेंडर है सिरफ और मशीन का का पैसिटी चार से जा रहे हैं इसमें बड़ा एजिली हमने इसको अटेम्ट कर दिया है मशीन में और मशीन के किसी भी तरह की क्वैरीस के लिए आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं मशीन जंक्शन और मशीन जंक्शन डॉन को और टैक नमबर आपको दिया ही गया है इसी वी तरह की बेंडिंग शेरिंग पंचिंग मेशीन के लिए आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं थैंकियो